हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो रिलेट कर रहा है एक्सरसाइज 4.5 से, और आज हम जिस क्वेश्चन की बात करने वाले हैं वो है हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू, और उसका पार्ट वन दिया हुआ है आपके पास, x minus three is a factor of two x cube minus six x square minus five x plus fifteen. Question number two में बेसिकली हमें ये बताना है कि जो भी हमारे पास स्टेटमेंट है, जो भी हमारे पास क्वेश्चन है, वो ट्रू है या फॉल्स है, ट्रू है या नॉट है। अब ये कब ट्रू होगा और ये कब फॉल्स होगा ये हमें चेक करना है। इससे पहले वाले क्वेश्चन में हम लोग सिर्फ जो है एक्स की वैल्यू पुट करी थी हमने उस क्वेश्चन में भी, इसमें भी यहाँ पे भी हम जो है पहले तो वही एक्स की वैल्यू बनाएंगे और फिर यहाँ पे हम पुट करेंगे। लेकिन इसमें जो है हमारे पास आंसर में हमें एक और चीज़ को कंसीडर करना पड़ेगा, वो है हमारे पास आया स्टेटमेंट हमारे पास ट्रू है या हमारे पास फॉल्स है। तो उसको करने का तरीका ये होगा कि अगर आंसर हमारे पास सिंगुलर आ जाए, अगर आंसर हमारे पास सिंगुलर आएगा तो वो स्टेटमेंट हमारे पास ट्रू है, यानी कि आंसर अगर आपके पास ज़ीरो आ जाए, हमने सॉल्व करा, सॉल्व करते करते जो है हमारा आंसर जो आ रहा है आपके पास सॉल्व होते के बाद ज़ीरो आंसर आ रहा है, तो वो हमारे पास जो है ट्रू स्टेटमेंट कहलाएगी। लेकिन अगर स्टेटमेंट में हमारे पास नॉन सिंगुलर वैल्यू आ रही है, नॉन सिंगुलर का मतलब ये है कि हमारे पास जो है ज़ीरो के अलावा कोई भी नंबर आ रहा है, चाहे वो माइनस वन हो, माइनस एट हो, फाइव हो या कोई और कोई भी वैल्यू हमारे पास, तो वो हमारे पास स्टेटमेंट कौन सी होगी हमारे पास, फॉल्स या नॉट की। तो ये दो तरह की स्टेटमेंट होगी हमारे पास, एक तो हो गई सिंगुलर और दूसरी हो गई हमारे पास नॉन सिंगुलर। सिंगुलर जब होगी जब हमारे पास आंसर ज़ीरो आ जाएगा, नॉन सिंगुलर जब होगी जब हमारे पास आंसर ज़ीरो के अलावा कोई भी नंबर आता है। तो अब इसको हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें इसको लेना पड़ेगा एक्स माइनस थ्री को, x minus three is equal to zero, three या माइनस में वहाँ जाके प्लस हो जाएगा, यानी कि एक्स की वैल्यू जो बन रही है वो आपके पास बन रही है थ्री के बराबर। उसके बाद जो है हम यही वाली वैल्यू उतारेंगे इससे पहले वाले क्वेश्चन की तरह, two x cube minus six x square minus five x plus fifteen. उसके बाद टू कांस्टेंट है वो एज इट इज़ आ जाएगा, एक्स की वैल्यू जगह खाली छोड़ देंगे, minus six as it is आ जाएगा, एक्स की जगह खाली छोड़ेंगे माइनस फाइव, एक्स की जगह खाली प्लस फिफ्टीन। एक्स की जगह क्या आएगा आपके पास थ्री, यहाँ पे भी थ्री, यहाँ पे भी थ्री, टू आपके पास एज इट इज़ आएगा। पहले हमें थ्री का क्यूब लेना पड़ेगा, थ्री का क्यूब किसके बराबर होता है आपके पास, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, माइनस सिक्स, थ्री का स्क्वायर थ्री थ्री ज़ा नाइन, माइनस फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन। टू को ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा फिफ्टी फोर, माइनस सिक्स को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आएगा fifty four, minus fifteen plus fifteen. अब देखें फिफ्टी फोर से फिफ्टी फोर कैंसिल, फिफ्टीन से फिफ्टीन कैंसिल, तो आंसर आ गया आपके पास ज़ीरो। तो अब आपके पास जो है ये सिंगुलर वैल्यू है, यानी कि जो है आपके पास आंसर ज़ीरो आ रहा है, तो इसका आंसर हम कंसीडर करेंगे कि ये ट्रू स्टेटमेंट है हमारे पास और यही हमारे पास इसका आंसर हो जाएगा। Thank you.